अध्याय दो, वेद और वेदांत। वेदांत के स्वरूप को समझने के लिए वेदों और वैदिक साहित्य की जानकारी आवश्यक है। इस तथ्य को विश्व के सभी इतिहासकार स्वीकार करते हैं कि वेद ही विश्व के प्राचीनतम ग्रंथ हैं। पाश्चात्य विद्वानों में जैकोबी ने ऋग्वेद का रचना काल अन्य विद्वानों की अपेक्षा प्राचीनतम माना है। वे मानते हैं कि ऋग्वेद की रचना लगभग तीन हज़ार वर्ष ईसा पूर्व हुई। किंतु जैसा कि प्रथम अध्याय में विचार किया जा चुका है, अब अनेक साक्ष्यों के आधार पर वेदों की रचना और वैदिक संस्कृति के समारंभ का काल दस हज़ार वर्ष ईसा पूर्व तक जा पहुँचा है। ज्ञान की गहनता को ध्यान में रखते हुए वेदों को किसी अदृश्य सत्ता या परमात्मा द्वारा रचा हुआ माना गया है। मनुष्य द्वारा न रचे जाने के कारण इन्हें अपौरुषेय कहा गया है। किंतु वस्तु स्थिति यह है कि वेदों की रचना वशिष्ठ, भारद्वाज, अत्रि, वामदेव, विश्वामित्र, गृत्समद, कृष्ण, पराशर आदि ऋषियों के द्वारा की गई है। वेद मंत्रों के रचनाकारों में अनेक महिलाएँ भी विशेष उल्लेखनीय रही हैं। उनमें से कुछ के नाम हैं घोषा, विश्ववारा, लोमशा, लोपामुद्रा, सिक्ता, यमी, शची, श्रद्धा, सूर्या, अपाला, शाश्वती, इंद्राणी आदि। ऋषियों ने माना है कि प्रभु की अपार कृपा से ही ऐसे अलौकिक ज्ञान से युक्त मंत्र उनके अंतःकरण में उतरे हैं। अतः उन्होंने मंत्र रचना का सारा श्रेय प्रभु को देते हुए विनम्रतावश स्वयं को मंत्रों का दृष्टा मात्र माना है। ऋषि यह मंत्र दृष्टार। एक वैदिक साहित्य। संपूर्ण वैदिक साहित्य को निम्नलिखित पाँच वर्गों में रखा जा सकता है। के संहिताएँ, ऋग्वेद, सामवेद, यजुर्वेद और अथर्ववेद। चार संहिताएँ अर्थात मंत्रों के संग्रह हैं। ऋग्वेद में अनेक देवी देवताओं की स्तुतियाँ हैं, जिन्हें रचाए कहा गया जाता है। सामवेद संगीत प्रधान वेद है। इसमें केवल पिछहत्तर मंत्रों को छोड़कर शेष 1200 मंत्र ऋग्वेद से चुनकर संकलित किए गए हैं। ये सारे मंत्र संगीत प्रधान और ज्ञेय हैं। यजुर्वेद में यज्ञ और उससे संबंधित कर्मकांड का ज्ञान कराने वाले मंत्र हैं। अथर्ववेद मुख्यतः अभिचार अर्थात जादू टोने का ग्रंथ है। अर्थवन का अर्थ है जादू, किंतु इसमें आयुर्वेद या औषधि विज्ञान की सामग्री भी प्रचुर है। ख ब्राह्मण ग्रंथ। यज्ञ तथा कर्मकांड से संबंधित ग्रंथों को ब्राह्मण ग्रंथ कहा जाता है। इसमें वेदों की यज्ञपरक व्याख्या की गई है। ये मुख्यतः यज्ञ विधान और उससे संबंधित कर्मकांड की पद्धति से संबंधित हैं। प्रत्येक वेद के अलग अलग ब्राह्मण ग्रंथ हैं। इनकी संख्या 1180 बतलाई जाती है, किंतु इस समय केवल 18 ब्राह्मण ग्रंथ ही उपलब्ध हैं।
गए आरण्यक ग्रंथ। आरण्यक ग्रंथ ब्राह्मण ग्रंथों के स्थूल कर्मकांड की प्रतिक्रिया में रचित ग्रंथ हैं। इनमें यज्ञ तथा वेद मंत्रों की ब्राह्मण ग्रंथों से हटकर आध्यात्मिक और दार्शनिक व्याख्या प्रस्तुत की गई है। इनमें जिस सूक्ष्म आध्यात्मिक चिंतन के विकास का प्रारंभ हुआ था, उसी का चरम विकास आगे चलकर उपनिषद ग्रंथों में देखने को मिलता है। इनकी संख्या भी सौ से अधिक बताई जाती है, किंतु इस समय कुल आठ आरण्यक ग्रंथ ही उपलब्ध हैं। घ upnishad ग्रंथ। उपनिषदों में सूक्ष्म ब्रह्म ज्ञान का गहन और व्यापक विवेचन किया गया है। upnishad शब्द उप और निषद नि सद से मिलकर बना है। उप का अर्थ है निकट और निषद का अर्थ है बैठना। गुरु की शरण में बैठकर शिष्य द्वारा प्राप्त किया हुआ आत्मा, परमात्मा आदि का रहस्यमय गुण ब्रह्म ज्ञान ही उपनिषदों का मुख्य विषय है। उपनिषदों की संख्या 108 बताई जाती है। प्रमुख upnishad चौदह हैं। ऐतरेय, कौशितकी, ईश या ईशावास्य, बृहदारण्यक upnishad, प्रश्न, तैत्तिरीय, मैत्रायणी, कठ, श्वेताश्वतर, महानारायणी, छांदोग्य, केन, मुंडक, मांडुक्य। अड़े वेदांग। वेदों के अध्ययन में सहायक ग्रंथों को वेदांग कहा गया है। ये ग्रंथ छह प्रकार के हैं। शिक्षा पहला ग्रंथ है। इस ग्रंथ में शब्दों के शुद्ध उच्चारण का ज्ञान कराया जाता है। दूसरा कल्प सूत्र, कल्प सूत्रों में यज्ञ विधि का ज्ञान कराया जाता है। तीसरा व्याकरण, ये व्याकरण के ग्रंथ हैं। चौथा निरुक्त, शब्दों की रचना या निरुक्ति का ज्ञान कराने वाले शब्द ग्रंथ निरुक्त कहे गए हैं। पांचवा छंद, छंदों का बोध कराने वाले ग्रंथ इसके अंतर्गत आते हैं। छः ज्योतिष से ज्योतिष से संबंधित है। ये वेदांग वेद के अंग माने जाते हैं। व्याकरण मुख है, शिक्षा नासिका है, निरुक्त कान है, ज्योतिष आंखें हैं, कल्पसूत्र हाथ हैं तथा छंद पैर हैं। उपयुक्त वैदिक साहित्य में वेदांत दर्शन के निरूपण की दृष्टि से सर्वाधिक महत्वपूर्ण ग्रंथ है ऋग्वेद और upnishad ग्रंथ। अतः यहाँ इन दोनों का किंचित और विस्तृत परिचय देने के उपरांत वेदांत के स्वरूप पर विचार किया जाएगा तथा तदुपरांत प्राचीन युग से लेकर स्वातंत्र्य युग तक के itihas को दृष्टि में रखते हुए परखा जाएगा कि किस प्रकार के वेदांत।